हेलो एब्रीवान वेलकम बैक टू माई चैनल सो आज की वीडियो में मैं आप सब के साथ शेयर करूंगी जूडियो की नेल पेंट्स का रिव्यू सबसे पहले मैंने यहां पे एक कॉंबो बाय किया था इनका मैनिक्यूर किट के नाम से यह आपको 1.99 रुपीज में मिल जाए उससे मिलती जुलती सी अगर आप डबल कोट करोगे तो भी थोड़ी शीयर लुक ही आएगी मुझे यह वाली नेल पेंट परस्नली काफी अच्छी लगी आपने देखा होगा ओपियाई वगयरा की नेल पेंट्स आती है शीयर नेल पॉलिशिस यह एक्जैक्ली बिल्कुल वैसी ही थी नेक्स्ट शेड़ जो हमारा वैनीक्यूर कीट वलए कंबो में आता है वो है यह वाला यह थोड़ा सा पीगमेंटिड है पहले वाली नेल पेंट से अगर आप सिंगल कोट भी इसका अप्लाए करोगे वह वह तो लिए पहले वाली नेल पतिंट शेड़ते हैं शायद नहीं अच्छा लगे एंड इनकी nail paints ना I think quick dry नहीं है मुझे लगा ऐसा थोड़ा सा dry होने में time लेती है next इसमें white shade है ये white थोड़ा creamy white सा color है not perfectly white shade है ये ये भी थोड़ा सा sheer side पे है proper pigmentation नहीं है अगर आप single coat apply करो तो भी बहुत अच्छी pigment दे ऐसा नहीं है फोड़ा सा sheer side पे थोड़ी run easy consistency है ये वाली nail paints की बाकी reviews में आपको ये वाली nail paint यूज़ करके बताऊंगी इनके साथ कौन-कौन से nail art मैं create करूँ नीचे comment कर देना पूर्थ इस combo में हमें मिलती है transparent nail polish I don't think कि ये topper है ये transparent nail polish है next मेंने यहां पे पीचीज वाला कॉम्बो लिया था इसमें भी हमें 4 nail paints मिलती है इसमें एक metallic nail polish and a glitter nail polish भी included है ये थोड़ा fall season से inspired nail paints का कॉम्बो है सबसे पहले इसमें थोड़ा orange shade मतलब nude orange color का nail paint है मैं ऐसा कह सकती हूं इसको थोड़ा सा ये nude orange shade है मतलब bright orange नहीं है ये light orange है ये थोड़ा neutral सा orange है अच्छा लगा मुझे ये वाला color इस price point पे और brand की nail paints भी आती है आप comment कर देना आपको किसका review चाहिए मैं video provide कर दूँगे आपको next ये वाला metallic color ये भी मुझे अच्छा लगा क्योंकि इसके two coats की application से ही काफी अच्छा result आ रहा था otherwise जो low quality के metallic shade होते हैं उनसे अच्छी finish नहीं आती है उसके बाद इसमें थोड़ा ये brownish tone में है color इसका भी single coat application थोड़ा सा sheer था बड़ जैसे मैंने double coat करें ये काफी अच्छा लग रहा था मेरे nails पे ये वाला shade fair, medium, dark, dusky, her skin tone पे अच्छा लगेगा last इसमें glitter nail polish भी included है अगर आप ये वाला combo भाय करते हो ना तो आप इससे multiple nail art designs create कर सकते हो ये वाली glitter उतनी ज्यादा रिच नहीं है थोड़े थोड़े particles हैं इसमें अगर आप two to three coats apply करो के तो थोड़ी richness दिखेगी वैसे मैं suggest करूँगी कि आपको base coat लगा के उसके उपर ये वाली glitter apply कर सकते हो ये इनके mini nail paints की combo का review था last मैं आपके साथ share करूँगी इनकी full size nail paints का review ये nail paint 79 रुपीज की मिलती है ये वाला shade तो मैंने सिर्फ इसीले buy किया कि इसका name ही sheer था so I thought की sheer nail polish होगी single coat काफी अच्छा लग रहा था इसका exactly sheer nail polishes वाली look की दे रहा था double coat भी अच्छा लग रहा था इसका shade भी काफी प्यारा है आप ये वाला buy कर सकते हो ये मैंने थोड़ा green tone में shade लिया था pastel green color मुझे अच्छा लगा ये वाला ये वाला shade sheer nail polish से थोड़ा सा ज्यादा pigmented है two coats आपके nail को अच्छी coverage देते हैं मुझे लगते हैं ये वाली nail paints water marble nail art के लिए बहुत अच्छी होंगी अब आप पताओ मैं water marble nail art try करूँ ये वाली nail paints के साथ या नहीं last मैंने ये थोड़ा wine tone में shade लिया था इनका ये वाला nail color fair medium dark dusky hair skin tone पे अच्छा लगेगा so ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपके साथ जूडियो के 10 nail paints का swatch and review share किया आपको कैसी लगी comment करके बताना and मैं ये वाली nail paints के साथ कौन-कौन से nail art looks create करूँ आपके लिए ये भी comment कर देना thanks for watching मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में bye